News 18, इंडिया को साथ में संपर्क में था NIA ने उसकी घर से जिहाद से जोड़े कई दस्तवे जब किये हैं अब NIA ये पता करने में जुटी हुई है कि महामद जोहेब महराष्ट और दूसरे राज्यों में किन-किन लोगों के साथ संपर्क में था पिछले छे महीने में NIA ने महराष्ट में ISIS के आद दूसरे मोड्यूल का परदाफाश किया है और चोकाने वाली जानकारियां पूश्टाच में सामने आई है और इसके पहले आरूपी मौहमद जोहेब को NIA ने चत्रपती सामाजी नगर मोड्यूल केस के मामले में गिरफतार किया था NIA की काई टीमों ने ISIS मोड्यूल केस ते जुड़े इस मामले में महराष्ट में काई जगों पर च्छापे मारी किया है NIA कोई जानकारी मिली थी कि सामाजी नगर मोड्यूल और इसके नेटवर्क से जो जुड़े वे संदिक्द लोग है काई महत्पूर्ण प्रतिष्ठानों और इमार्तों को ये निशाना बनाने की साज़िश रच रहे है और जानकारी यही मिलनी है कि पकड़े गए आरोपी के खब्जे से इलेक्ट्रॉनिक गैजट्स प्रतिबंदित साहेत्या साथी इसलामिक दस्ता बेस भी बरामत किये गए हैं तो बड़ी खबर इस वक्त कि आपको हम बता रहे हैं NIA ने छत्रपती सामाजी नगर मोड्यूल केस के मामले में अब गिरफतारी की है NIA की कई टीमों ने ISIS मोड्यूल केस से जुड़े वे यह जो पूरा मामला है इसमें माराश्ट में कई जगों पर छापे मारी की है टीम पोटी और कई संदिग्द चीज़ें यहां से बरामत की गई है आपको बताएं कि NIA को इस तरह की जानकारी मिली थी कि जो सामाजी नगर मोड्यूल है इसका नेटवर्क है इसी से जुड़े बहुत से संदिग्द लोग है जो कि कई प्रतिष्ठे से जगों पर और साथी इमारतों को निशाना बनाने की साज़िश रचने और बस जैसे य इसके पास से मिले और जब छापे मारी की गई तो वहाँ से इस्लामिक दस्ता वेज बरामत किये गए हैं तो बहुत नापाक मनसूबे जिनकी जानकारी NIA को मिली थी बस उसी के बाद ये छापे मारी की गई है बताएं यह जा रहा है तस्वीर जिसके आप देख रहे हैं य शायद कुछ और बड़ा परदाफाश हो सकता है ऐसी खबरे मिल रहे हैं कई जगों पर जाकर इस शक्स ने रेकी की थी नियूज 18 इंडिया संबाता विवेक गुपता मुंबाई से हमारे से जुड़े हैं विवेक ये मुहमेद जोहेव जिससे पुष्टाच हुई कई चौकाने वाली जानकारियां सामने आई हैं कई खुलासे हुए हैं और लोगों तक पहुशना जरूरी हो जाता है महाराश के सामाजी नगर से और आपको बनाना चाहिए कि एक बड़ी टीम ने कल सामाजी नगर में तक्रिमा नौ जगाव पर चाहपे मारी की थी और इन नौ जगाव पर जो में आरूपी है जिसको ग्रफ्टान किया गया है वो आईस आईस के हैंगलर है और बता जा रहा ह कि वो हिंदुस्तान में कई वाइटल इंस्टालेशन पर आटेक करने की प्लानिंग कर चुका था और इसी के जरी जैसी अनाई तो सुचना लगी उन्होंने मुंबाई टीम के साथ साथ जो दिली की टीम है वो वी आप में आई ती और शटपरी सामाजी नेगर में नौ है कि यह जो मुहमेद जोहेव है जिससे गिफ्तार किया गया वो ना सिर्व आतन के हमले को अंजाम देने की फ्लाक में था बल्कि महराश्ट और दूसरे राज्यों में जो लड़के थे उन्हें उन्हें पहला फुस्ट लाकर आई साइट में सामिल करने की भी तैयारी करा सोशल मीडिय के जरिये भी कई लोग के सा संपर्थ में था और वो लोगों से मिलता भी था कहां मिलता था इसकी जानकारी एनाई ने नहीं दिया ठीकर उसके सारे जो लाप्टॉप हैं गैजेट्स हैं और जो मुबालपोन हैं उनकी जाच अब नाई कर दिये कि आकिरकार मो वो क्या सिर्फ मुंबाई में ही कर रहा था या बाहर भी रेकी की गई थी आतंकी अमला क्या महराष्ट और मुंबाई में करने की प्लानिंग थी या पूरे देश में अलग-अलग जगों पर ऐसी बार्दात की प्लानिंग की गई थी जश्मी देखिए इस पूरे मामले में एनाई का साफ तुरुपे कहने कि कापी ज्यादा सेंसिटिव मामला है तो उसमें ज्यादा डिटेल वो बतानी सकते हैं लेकिन उन्हों में साफ तुरुपे कहा कि महराष्ट में कई जगा पर मौमाज जोईब उनकी निशाने पर था मौमेज जोईब ने बकाइदा वाइटर इसलेक्शन जहां पर थे वहां पर कोई बड़ी वार्दात को अज्याम देने की प्लानिंग कर रहा ता लेकिन जिस तरिके से नाई सूतों से जानकारी मिल रही कि वो भरती भी कर रहा था इसलिए वह महराश का लावा जो दूसरे राजियो और दूसरे बड़े शहरू में भी इसकी पूरी प्लानिंग कर रहा था यही वज़िया है कि नाई ने जो उसके घर से काफी जादा जो सेंसिटिव और भड़काओ लिट्रेशन होता है उसे भी बरामत किया है काफी डिवाइस बरामत किया है आज मौमेज जोई ठीक एवएक तो कई चौकाने वाली जानकारिये सामना ही है शुपिया बड़ी खबर श्री नगर से जहां पुलिस ने बड़ा सर्च ऑपरेशन चनाया है हफते भर पहड़े आतनवादी में पंजाब के रहने वाले दो लोगों पर गोलिया बरसाई थी इस गोलिबारी में बड़ा सर्च ऑपरेशन चलाया गया तो नाले में आतनकी के फोन की तलाश जारी है तस्वीरे इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं श्री नगर में पुलिस ने बड़ा सर्च ऑपरेशन चलाया है जो आतनकी घटना होती है हफते भर पहले उसमें जो आरोपी पकड़ा जात पारियां एहम तुराग फोन से मिल सकते हैं उसके बाद कई खुलासे होंगे तो अमरतपाल सिंग के नाम के एक व्यक्ति की जान चली गई थी हमने पिछले हफते देखा था जो आतनकी बारदात होती है और ऐसे में जब आतनकी घटना का रास तब खुल पाएगा जब फोन मिलेगा ऐसे में फोन की तलाश तेज हो चुकी है पुलिस ने बड़ा सर्च ऑपरेशन चलाया है नाले में आतनकी की फोन की तलाश जारी है और एक हफते पहले आतनकी ने नाले में ये फोन पेका हुआ था मुख्यारोपी आदिल मंज़ूर को गिरफतार तो किया गया था लेकिन उसने चौलाकी दिखाते हुए अपने फोन को नाले में फेक दिया था अब बड़ा सर्च ऑपरेशन इस वक्त श्रीनगर में चल रहा है तो सुरक्षा के लिहास से वैसे भी श्रीनगर बड़ा समवेधन शील इलाका है ऐसे में हमने देखा था कि कुछ सालों तक आ आतंकी पकड़ा जाता है लेकिन उसने फोन को फेक दिया था उसी की तलाश जारी है अब देखिए फोन की तलाश इस वक्त की जारी है क्योंकि बड़ा एविडेंस इस वक्त यही है पुलिस और सुरक्षा बल दोनों श्रेनगर के आली जन रोड इलाखे के पास अभी उसी मोबाइल फोन को ढूलते दिकाई दे रहे है लेकिन जाच एजनसियों ने दावा यही किया है कि इसी फोन के जर्ये जिसकी तलाश अभी की जारी है ना इसी फोन के जर्ये आतंकी को पाकिस्तान से ओडर मिलता था और यही वज़ा है कि पुलिस और सुरक्षा बल उसके मोबाइल फोन के जर्ये पाकिस्तान से ओडर उसे मिलते थे वो उसने पकड़े जाने के पहले ही पानी में फेक दिया था अब आप समझे अगर आतंकी पानी में नाले के पानी में मोबाइल को फेक रहा है तो जाहिर सी बात है उसमें बहुत सी महतुपूर चीज़े इसी के बाद सुरक्षाबल और पुलिस की एक बड़ी टीम नाले में अभी फोन को ढूंड रही है उसे से जुड़ी हुई यह तस्वीर आपके सामने है थार आप कर दो दूंड रही है यह है उसे नाले में च्किन है फुलिस की. झीज़ कि उसके सब्सक्पम सामने है कि एक बादे वे एक बादे है झाले को भीूग'.